वेलकम डू माई चैनल पेंकिसमाल कुछ बात आपके साथ आज का टोपिक है हम बच्चों को केसे आसानी से नंबर सिखाएं मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है जिसमें बच्चों को केसे आसानी से आलफाबेट सिखा पाएं अगर आपने नहीं देखा है तो मैं नीचे बोक्स में उसका लिंक दे दूँगी उसे जरूर देखिए जिस तरह से हम आलफाबेट सिखाए थे उसी तरह से नंबर भी सिखाने वाले हैं बस एक चीज एड करना चाहूंगी जब भी आप बच्चों को कोई भी चीज सिखाए तो हमेशा उन्हें एक इमेज के साथ या फिर एक स्टोरी राइटिंग के साथ या फिर एक गाने के साथ सिखाए जो बच्चों को आसानी होगा कि वो जल्द ही उसे पिक कर लें चली आज देखते हैं बच्चों को कैसे नंबर पेटेन सिखाए पहले आप स्टांडिंग लाइन सिखाए स्टांडिंग लाइन के बा एक स्लोटिंग अकसर बच्चों को ज्यादा जरुवत पड़ती है फिर भी दोनों स्लोटिंग आप सिखा सकते हैं इसके बाद लेट कर्व राइड कर्व सिखाना है और एक चीज आपको सिखाना है जो सर्कल है सर्कल हमेशा आप एंटी क्लोकवाइज ही सिखाई इसे के भी लिख सकते हैं वान स्ट्रोक डाउन आहे तो मेक ता नमबर वन तू राइड कर्व स्लीपिंग लाइड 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 कर्व स्लीपिंग कर तो मेक ता नमबर 3. 4. standing line, sleeping line, standing line, to make ता नमबर 4. 5. sleeping line, standing line, right curve, to make ता नमबर 5. 6. lift, curve, circle, lift, curve, circle, to make ता नमबर 6. 7. sleeping line, slanting line, sleeping line, slanting line, to make ता नमबर 7. 7. lift, curve, right curve, lift, curve, light curve, go up to make ता नमबर 8. 9. lift, curve, standing line, lift, curve, standing line, to make ता नमबर 9. 9. anti-clockwise round, anti-clockwise round, to make ता नमबर 0. इस तरह से हम 1 से 9 तक भी सिख जाएंगे. इसके बाद हम 0 सिखने से 8, 10, 11 इस तरह से आगे का नमबर भी बोल सकते हैं. तो प्लीज लाइक, शेयर जरूर करें. सस्क्राइब करें. और उसके साथ बेल आइकन को दबाएं. बेल आइकन दबाने से हमारा जो भी न्यू विडियो होगा, वो आपको पहले नोटिफिकेशन में मिल जाएगा.